हलो फ्रेंट्स गुड आफ्रन और वेलकम और यूर चैनल टेक्नो गुरू मैं होग का दोस्त और होस्त हरी कमबोज यह है मेरा चैनल मेरे चैनल को आप यहां से सब्सक्राइब कर सकते हैं जैसे कि आप सभी को पता है कि मैं आपको कुछ ऐसी वीडियो देता हूं जो आपको सब्सक्राइब करने में करते हैं कि उनको मैं बताओं कि Google सर्च कंसोल है वो कैसे वर्क करता है और उसके अंदर हमने क्या-क्याव डेटेल सब्मिट करनी होती है तो चलिए उन्स टाइमनी वेश्ट करते हैं अपने ब्लॉगर पर अपने ब्लॉगर पर यह मेरा ब्लॉगर और यह है मेरा ब्लॉग आप सभी को पता है जैसे मेरा ब्लॉग है टेक्टिटोरियल हब तो यह है मेरा ब्लॉग जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा किसका कॉंटेंट युए है वो आपने गूगल सर्च कंसोल पर कैसे सब्मिट करना है जैसे आप सभी को पता है जो पुराने ब्लॉगर हैं हम सभी को पता है कि गूगल सर्च कंसोल के अंदर हमने अपनी वेबसाइट के अपने बलॉग का साइट मैप जो है वो सब्मिट करना होता है तांकि गूगल को पता चले कि यह इंटरनेट पे कुछ नया कंटेंट है और अगर उसके ही मैच करती हुई गूगल पे कुछ सर्च होती है तो वो गू सो फ्रेंट से चलिए क्या करते हैं सबसे पहले हम चलते हैं अपने यहां पर ब्लॉगर पर आपके लेफ्ट साइड पर जो मैन्यों वहां पर सेटिंस की टैब दिखती होगी और उसके अंदर है सर्च प्रेफरेंस नाम का एक जो टैब है आपने वहां पर आटोमेटिकली गुगल सर्च कंसोल नाम का एक टैब बनाता है उसके सामने अडिक की option है आपने वहां पर क्लिक करने है जब आप वहां पर क्लिक करेंगे तो आप ड्रेटली गुगल सर्च कंसोल पर रेट नाम की जरूरत नहीं पड़ेगी तोकि बलॉगर के अंदर उन्होंने अटोमेट है मैंने इसके अंदर डाले हुए फिलहाल मैं बात करूंगा दी टाइम दी इंडियानौ डॉट इन मतलब टेक्टेटोरियल हमके रिगार्ड इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको ओवर्वी दे देता हूं दीखिए इसके अंदर आपकी परफॉर्मेंस चो करता है कि आपक कों से उन्हों ने जो कॉंटेंट है आपके कर रहे हैं आप प्रफॉर्मेंस में चलते हैं यह दिखी यहांपर टोटन क्लिक कितने हैं टोल इंप्रेशन चकितनी हैं और एवर्रेज पोजीशन अपकी क्या चल रही है यहां पर नीचे आपका दिखाएगा कि कौन-कौन सा और यहां पर पेज़ी आपके ब्लॉग के यूरल वो दिखाएगा किस पर कितनी सर्च चाहिए और कौन सी कंट्री से यहां पर सबसे पहले इंडिया पर यूएस फिर नाइजिरिया फिर पाकिस्तान सिंगापोर बंगलादिश यह सारी कंट्री से आपको जो प्लिक्स हैं वो तो सारी आपको दिखाएंगे यहां पर देच्टाप इसे कितनी है इन तैबुलिट से कितनी है एसके इस एंदर सॉटठ आठ कर सकते हैंılan कि कहां कहां से कौन कौन पर डिवास से ओर कौन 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 सी से अपके पेज पर बलॉग पर यहान है वह त्र GoThat पर चंप तो मैंने एक ऐसी ही कि मैंने लास्ट वीडियो कमना के रखी हुए उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि आपने कैसे साइट मैप करेट करना है ब्लॉगर के लिए और उसको यहां पर सब्बिट कैसे करना है इस वीडियो में दुबार से नहीं बताऊंगा आपको उसको देखने के लिए मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर आपको वीडियो का लिंक बिल जाएगा कि साइट मैप और उसको सब्बिट कैसे करना है गूगल सच कंसोल में अगर आपने यह नहीं दिखना त के अंदर कैसे सब्बिट करना है यह दोनुद चीजे के लिंक जो है मैं आपको इस वीडियो के नीचे दे सकता हूं यह देखिए यहां पर हाओ टो क्रेट साइट मैप फॉर ब्लॉग एंड सब्सक्राइब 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 के साथ मैंने यहां पर गाइड के अंदर जी देखिए मैं आपको दिखाता हूं जो वरी लेटिस्ट पोस्ट है हमने क्या करना है देखिए एक बार जो साइट में आप है वहां पर सब्सक्राइब कर दिया उसके बाद अगर आप ब्लॉगर है आप नए कॉंटेंट लिख रहे हैं तो उसको है ना इसको कपी करता हूं यहां से और बाद में चलता हूं Google सपी यहां पर मैं करूंगा सब्मेंट औरया करने के बाद यहां पर है enter करने के better Google Sergeant इंडेक्स के अंदर से मेरा data रेट्रिव कर रहा है कि ये URL गूगल के अंतर है या नहीं यह दिखりे यहां पर लिखा रहा है URL इस NOT on Google तो मतलब कि मेरा यह वाला यह ब्लॉग है यह ब्लॉग ऐगे Google के पास अभी नहीं पहुंचा, मैंने submit नहीं कर रह आए, देखी, यहाँ पर उन्होंने बोला है जो आपने साइठ मैप दिया था उसके अंदर से ये page उनको नहीं मिला है, जैसे मैंने आपको दिखाया था कि मेरा साइठ मैप है, काफी पुराणा इसके अंदर जो है, summit किया हुआ करा था कल और समिट करा था 29 फेबरेरी को उसके बाद मैंने साइट मैप गूगल सर्च कुंसोल के अंदर नहीं डला अगर मैं इसके बाद मैंने डाला होता तो यह पीज वहां से उठा लेता लेकिन अभी देखिए मैं दुबारा से यूरल को कॉपी करता हूं और दोबारा से इसके अंदर पेस्ट करता हूं यूरल इस्पेक्शन पर जाके तो यह बोलेगा कि यह वाला जो आर्टिकल है यह गूगल सर्च कुंसोल के अंदर आपका नहीं पड़ा मतलब इस मेरे ब्लॉग के अंदर इस आर्टिकल के अंदर मेरी औरगनिक ट्राफिक को कपी करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि यह बोलेगा यह अल्री गूगल सर्च के अंदर मेरा सब्मिट किया गया है मैंने सब्मिट कर रहा था कुद यह भी रिट्रीव कर रहा है डटा तो फीट करते हैं क्या मुझे मैसेज देता है यह देखिए यूरल इस ऑन कर वाया था पेज उन्होंने फैच कर रहा है यह देखो यहां पर यूरल आ रहा है और यहां पर लिखा रहा है इंस्पेक्टड यूरल अब हमने क्या करना है जो यूरल मेरा यहां पर नहीं आए मैंने उसको submit करना है यहाँ पर मैंने दुबारा से मारा enter और अभी मुझे क्या करना है देखिए यहाँ पर लिखा रहा है URL is not on Google तो यह सामने आपके option है request indexing मैंने यहाँ पर कर दिनी है click यहाँ पर अभी आपके सामने live यह test करेगा यह अगर मेरा जो URL है live होगा तो अभी मेरी जो request है वो submit कर लेगा Google search console के अंदर crawl करने के लिए index करने के लिए यह live आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ इसमें थोड़ा सा time जूरूर लगता है क्योंकि वो Google के अंदर सारी report submit करता है आपके URL के अंदर को जो content होता है उसको उठाता है तो यह wait हमें करनी पड़ेगी एक दू सेकिंड एक तो मिनिट जैसे आप सभी को पताए कि आज का lockdown चल रहा है तो इन दिनों में आप क्या कर सकते हैं यह दिखिए सबसे पहले तो यहां पर इसने बूल दिया है कि indexing request URL was added to a priority crawl queue submitted a page multiple times will not change its queue position और priority उन्होंने बूल दिया कि हमने एक बार submit करा है तो वो submit उन्होंने कर लिया अगर दुबारा से हम submit करेंगे तो जो उनकी queue line चल रही है उसके अंदर से वो priority change नहीं करेगा उसी सबसे वो चलेगा यह ज़्यादा टाइम नहीं लगता थोड़े टाइम के अंदर यह हमें Google के अंदर यहां पर URL जो है online show कर देगा so friends मेरा यह वीडियो पनाने का मकसद यहीं था कि अगर आपने blog बनाया है और Google search console के अंदर आपने submit नहीं करवाया अपना site map और आपने blog contents तो आपको blog बनाने का कोई फाइदा नहीं है यह Google से आपकी organic traffic नहीं आएगी चाहिए आप earning कर रहे हैं थोड़ी बहुत लेकिन internet के उपर जो आपकी blog की position है जो आपकी repetition है blog की वो नहीं बनेगी आपकी website की नहीं मनेगी आपको Google search console के अंदर जाके आपका site map जो है submit करता है उसके बाद जो भी आप नया एक article लिखते हैं उसका अपनी URL Google search console के अंदर ऐसे ही आपने submit करना है so friends मैं बात कर रहा था कि lockdown के दिनों में मेरे को पता है काफी सारे मेरे दोस जो है मेरे blog को grow कर रहे है अच्छे खासे content लिख रहे है और traffic लेके आ रहे है आज कल थोड़ा time जूरू लग रहा है AdSense को इसको अप्रूब करने के लिए आपकी applications लेकिन अगर आपका content solid है आपने किसी का content copy नहीं करा आपका खुद का लिखा हुआ content है तो आप जल्दी से जल्दी सकी approval जवाँ पालेंगे So friends ये था हमारा वीडियो बनाने का आज का मकसद topic So thanks for watching this video Friends, bye bye Stay home, stay safe और अपने और अपने परिवार को बचा के रखिए करोना से